नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Tech U Help में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि paytm से अपना electricity bill check kaise kare. जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपना electricity bill जो है चेक करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको जो है मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है अपने paytm से अपना जो bijali bill है उसको पता कर सकते हैं कि आपका bijali bill कितना है। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में घंटी वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए रोजाना इसी तरह की काम के इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपने paytm एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो जैसे आप अपने यहाँ पर paytm एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने इस प्रकार का पेज डिस्प्ले हो जाएगा। अब यहाँ पर आप नीचे आओगे, नीचे आपको रिचार्ज एंड बिल पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा। तो इसमें दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा electricity का। तो आपको सिंपली electricity वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यदि आपको नहीं मिलता है यहाँ पे तो आपको यहाँ पे नीचे व्यू वाल का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको सिंपली इस व्यू वाले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ पर electricity वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पर electricity वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार का पेज डिस्प्ले हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको दोस्तों क्या करना है, सेलेक्ट स्टेट का आपको ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वो स्टेट आपको सिंपली यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं, तो मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश से हूँ तो मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद में सेलेक्ट बोर्ड का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके जितने भी बोर्ड हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो मैं यहाँ से अपना बोर्ड जो है उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे जो है आपको ऑप्शन मिल जाता है डिस्ट्रिक्ट टाइप का। तो आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट टाइप पे क्लिक करना है और यहाँ से जो है आप रूरल से हैं या अर्बन से हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। रूरल का मतलब होता है ग्रामीण क्षेत्र, अर्बन का मतलब होता है नगरीय क्षेत्र। यदि आप नगरीय क्षेत्र से हैं तो आपको यहाँ पर अर्बन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यदि आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आपको रूरल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर रूरल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में आपको यहाँ पर अकाउंट आईडी का नंबर मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना अकाउंट आईडी नंबर जिसको बोलते हैं bijali कनेक्शन नंबर, आपको सिंपली वो यहाँ पर डाल देना है। दोस्तों आपको ये bijali कनेक्शन नंबर कहाँ पे मिलेगा, जैसे कि आपने पहले कभी अपना bijali bill जमा किया होगा तो दोस्तों आपको जो है वहाँ पर आपको जो है ये bijali bill देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली नोट करके जो है यहाँ पर अकाउंट आईडी वाले ऑप्शन पे डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर जो है अपना bijali कनेक्शन नंबर जो है वो यहाँ पर डाल देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर जो है अपना bijali कनेक्शन नंबर डाल दिया। इसके बाद में आपको यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो है आपके सामने नीचे जो है आपके कंज्यूमर की डिटेल्स निकल के आ जाती है। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, नेम जो किस नाम से कनेक्शन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और साथ में जो यहाँ पर ड्यू डेट है, कब तक आपको बिजली जमा करना है bijali bill, वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद में आपका बिल डेट भी देखने को मिल जाती है और कितना रुपये आपका यहाँ पर टोटल है, तो सात हज़ार दो सौ।
रुपये मेरा यहाँ पर बिल है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा बिल जो है यहाँ पर शो हो चुका है। तो दोस्तों अगर आप इसको जमा करना चाहते हैं paytm अकाउंट से तो आपको यहाँ पे प्रोसीड टू पे वाला ऑप्शन मिल जाता है। आप सिंपली जो है इस पर क्लिक करके अपने बिल को यहाँ से जमा भी कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप जो अपने paytm अकाउंट से जो है अपना bijali bill check कर पाएंगे। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं किसी ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।